हाई एवरिवन आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी दही मिर्ची की बहुत ही मज़ेदार टेस्टी चटपटी वाली रेसिपी ठंड का मौसम पढ़ने लगा है और सभी के घर पे कई तरीके के पराठे भी बनते हैं आलू, मेथी, गोबी और ये जो दही मिर्ची की रेसिपी अज़ बहुत साथा तीखें नहीं होते हैं काफी बड़े साइस की होती है इस मिर्ची को ले ले लेंगे और इसे हमें इस तरीके से चीरा लगा लेना है ताकि जब हम इसको पकाए तो सारे मसालों का जो फ्लेवर रना इसकी अंदर तक अची तरीके से जा सके तो यहां पर मिर्च है ना काफी बड़े साइस की है इसलिए मैं इसको आधे टुकड़ों में कट कर रही हूँ अगर आपने मोटे थोड़े छोटे साइस वाले मिर्च लिए तो आपको इसे काटने की जरूरत नहीं है और मिर्च को काटने के पहले अची तरीके से धो ले इसको सुखा उसके बाद ही आप इसको कट करें तो देखें मैंने यहाँ पे सारे मिर्च को कट करके तैयार कर लिया है अब हम गयस पर चड़ाएंगे एक पैन इसे गरम करेंगे और इसमें हम डाल देंगे दो से तीन अ यह तीन बड़े चमच तेल दाना थोड़ा सा कम डालना है तेल गरम होते ही हम इसे डाल देंगे और थोड़ा सा इसको हम भून लेंगे जैसे ही मसाले तड़क जाए अब हम क्या करेंगे हम इसमें मिर्च को डाल देंगे मिर्च को हमें इस मसाले के साथ थोड़ा सा भूना है ताकि सारे चीजों का फ्ले सबसे पहले हम इसमें अच्छी तरीके से मिला लेना है और लगवक दस से 20 सेंड तक हम इसको थोड़ा सा नमक के साथ ही पकाएंगे यहां पे ना में एक चीज डालना भूल गई थी जिसे आप तेल जब गरम कर रहे हैं पंच पोरन के साथ ही आप डाल दे वह हैं तो यहां प गरम होते साथ हिंग डालने से न बहुत ई बढ़िया है ठ्लीफलेवर आता है बहुत ही टेस्टी लगती है अब हम इसमें मसाले आट कर देगे आदा चोटाじसाबंच जीर पाउडर तीन चुथा चोटसाबंच नमंच दनिया फटर टीन चोटाई छोटाच चम्ग लाल मिं और बहुत ही टेस्टी तयार होती है कैस की आज को थ्हाइं गजाउए और इसके पहाद इसके बाद अच्छी तरीकेसे हमें चलाते विर मिक्स करना है तो यहान पर मशालों मिक्स हो गए है क्यां फ़िल्कुल धीमा कर दे और इस समय हम इसमें ብ झॉL तो आपकी दही नहीं है तो आप अमचूर की कौंटिटी को थोड़ा सा बढ़ा भी सकते हैं रेसिपी हलकी सी खटी-खटी बनती है तो जादा स्वात्की लगती है अब इसको दही डालने के बाद अच्छी तरीके से चलाते वे मिक्स कर लेंगे जब तक यह सारे मसाले अच् मिर्च में जो हलकी सी कसर रह गई थोड़े से अच्छी से पक जाए एक दो मिनिट के लिए हम इसको ढग देंगे तो दो मिनिट के लिए मैंने इसको ढग दिया था और यहां पर आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया से खुश्बू भी आ रही है और बिलकुल बढ़िय के साथ बहुत मज़िदार लगती है गैरंटी है मेरी एक बार बना लेंगे ना तो आपको यह बार-बार बनाने का मन करेगा एक जैसी सबजी खाखा के अगर बौर हो गए हो तो यह दही मिर्ची की रेसिपी मस्ट ड्राई रेसि एक बार आप इसको ज़रू ट्राई करें तो लीजिए तयार है दही मिर्ची की बहुती टेस्टी चटपटी वाली रेसिपी बनाते बनाते ही ना आपके मूँ पे बिलकुल पानी आने वाली रेसिपी है रोटी पराठे पूरी के साथ साथ दाल राइस के साथ भी आप इसको एंजॉय कर सकते हैं और आप इसे एक हफ़ते तक रखकर भी खा सकते हैं बिलकुल खराब नहीं होती है बस मिर्च को धोने के बाद अच्छी तरीके से पोँच ले उसके बाद ही आप इस रेसिपी को बन झाल झाल